नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे channel ATOZDISHES Usha korjani में। तो आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ हरा चना मसाला। सर्दियों का मौसम है, मार्केट में ये हरे चने काफ़ी मिल रहे हैं। इसे आप किस भी रूप में खाएं बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। तो आज हम इसके चना मसाला बना रहे हैं, आपको बहुत ही पसंद आएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे हरे चने ले लिए, इसे मैंने छील लिया है और अच्छे से धो लिया है, साफ़ कर लिया है। ये मैंने 250 ग्राम लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है Cooking Oil यानी कि तेल 4 से 5 चम्मच, 1 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच जीरा, स्वाद अनुसार नमक, आधी चम्मच हींग, 1 चम्मच गरम मसाला, 1 चम्मच कसूरी मेथी और 1 चम्मच हल्दी पाउडर। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिए 2 प्याज जिसे मैंने बारीक काट लिया है, 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और 2 हरी मिर्च बारीक कटी हुई, 3 टमाटर लिए हैं जिसे मैंने मिक्सर में डाल रही है और इसे एकदम बारीक पीस लिया। तो इसकी ये प्यूरी तैयार हो चुकी है। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो अदरक की पेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है 2 चम्मच बेसन और फिर मैंने यहाँ पे लिया है धनिया पत्ते 2 चम्मच जितने, और यहाँ पे मैंने लिए है दही। ये घर की दही आप मार्केट की भी ले सकते हैं। ये मैंने लिया आधा कप। यहाँ पर इंग्रेडिएंट्स ख़त्म होते हैं, चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो जो ये हमने चने लिए थे इसे मैंने अच्छे से छील कर साफ़ कर लिया था। इसे हम सबसे पहले उबाल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे कुकर में डाल दिया है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ पानी। तो मैंने यहाँ पर 1 कप जितना पानी डाला है और इसे हम ढक लेंगे इस तरह से और इसे 2 सीटी आने तक हम पका लेंगे। तो यहाँ पर 2 सीटी आ चुकी है। चलिए कुकर का ढक्कन खोल लेते हैं और आप देख सकते हैं हमारे जो चने हैं एकदम परफेक्ट हो चुके हैं। मैं आपको दिखा देती हूँ। एक चना इस तरह से दबाकर एकदम परफेक्ट ये दब रहा है। हमारे जो ये चने हैं एकदम परफेक्ट पक के तैयार है। अब हम बनाते हैं। तो गैस के ऊपर मैंने एक कढ़ाई रख दी है इस तरह से। इसके अंदर हम ये तेल डाल देंगे, Cooking Oil, और इसे हम गरम कर लेंगे। जैसे ये गरम हो जाए इसके अंदर हम डालेंगे जीरा, फिर डालेंगे इसमें बारीक कटा हुआ प्याज और इसे हम थोड़ा सा भून लेंगे। ज़्यादा हमें प्याज को लाल नहीं करना है, सिर्फ इसे 2 से 3 मिनट तक भून लेना है। थोड़ा सा ये गुलाबी यानी कि पिंकिश हो जाए, इसे हम इस तरह से लगातार चलाते जाएंगे और इसे थोड़ा भून लेंगे। यहाँ पे 1 से 2 मिनट हो चुके हैं। अब इसके अंदर हम डालेंगे अदरक लहसुन की पेस्ट और इसे भी हम भून लेंगे 1 से 2 मिनट तक। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो आप अदरक को बारीक काट कर भी डाल सकते हैं और उसकी पेस्ट भी डाल सकते हैं। अब अदरक लहसुन का थोड़ा सा कच्चापन निकल जाए तब तक इसे हमें भूनना है। एकदम बेहतरीन सी खुशबू आ रही है और इसका कच्चापन है वो भी निकल चुका है। अब इसके अंदर हम डालेंगे आधी चम्मच जितनी हींग और इसे हम सिर्फ इसे अच्छे से मिला लेंगे।
तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसके अंदर मैं सारे मसाले डाल रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने डाला है लाल मिर्च पाउडर, इसी के साथ मैं यहाँ पे डाल रही हूँ धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, कसूरी मेथी को मैंने हाथ में ले लिया है, इसे मसल कर डालेंगे, इससे फ्लेवर और टेस्ट दोनों ही बढ़िया आता है। अब इसे थोड़ा सा हम भून लेंगे। तो एक से दो मिनट तक ही भूनना है, ज़्यादा हमें इसे नहीं भूनना है। तो इस तरह से लगातार चलाते जाएं और इसे एक से दो मिनट तक भून लें। तो यहाँ पर हमने इसे अच्छे से भून लिया है। अब जो हमने टमाटर को पीस कर तैयार किया था वो डाल देंगे इसके अंदर और लगातार इस तरह से चलाते हुए तीन से चार मिनट तक पकाएंगे। टमाटर को थोड़ा इसका कच्चापन निकल जाए और सारे मसाले भी अपना तेल छोड़ना शुरू कर दे, तब तक इसे हमें पकाना है। तो तीन से चार मिनट लगेंगे, तो अच्छे से पका लीजिए इसे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट हो चुके हैं, टमाटर का कच्चापन भी निकल चुका है। अब इसे हम थोड़ा सा और पकाएंगे। तब तक यहाँ पे हमने ले ली है दही। ये मैंने आधा कप ली है, घर की दही, आप मार्केट के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अंदर मैं ये बेसन डाल रही हूँ दो चम्मच जितना, और अच्छे से इसे मिला लेंगे। अभी आप देख सकते हैं इसमें थोड़ी थोड़ी गुठलियाँ हैं, सारी ख़त्म कर देनी है आपको। इस तरह से दबाते हुए चम्मच की मदद से थोड़ी भी गुठली रहनी नहीं चाहिए। इसी के अंदर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच जितना गरम मसाला और अच्छे से मिला लेंगे हम। तो यहाँ पर हमारा दही बेसन गरम मसाले का गोल तैयार हो चुका है और ये जो मसाला है हमारा वो भी तैयार है। मसालों ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। अब हमने यहाँ पे दही बेसन का गोल डाल दिया है। अब हमें आंच को एकदम बढ़ा लेना है और लगातार इसे चलाते हुए पकाना है। दो मिनट भी आपको रुकना नहीं है, नहीं तो क्या होता है बेसन चिपक जाता है, तो इस तरह से आपकी ग्रेवी बिगड़ भी सकती है। तो लगातार चलाते जाएं। इसके बाद इसके अंदर हम ऐड करेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्ची और इसी के साथ मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक चम्मच जितना कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये टोटली ऑप्शनल है, ये कलर के लिए है, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और लास्ट में मैं डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक। अब अच्छे से इसे हम मिला लेंगे एक बार। कश्मीरी लाल मिर्च से थोड़ा सा कलर आ जाता है, आप चाहे तो ना डालें कोई बात नहीं, और आप चाहे तो इसे डाल भी सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से इसे मिला लिया है। अब जो हमने चनों को पका कर रखा था वो सारे हरे चने इसके अंदर हम डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने डाल दिए हैं। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिलाएंगे, सारे मिक्स कर देंगे ताकि चने के अंदर हमारी ये सारी ग्रेवी एकदम परफेक्ट लग जाए। तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। करीब मुझे इसमें एक से दो मिनट लगे हैं मिक्स करने में। अब इसके अंदर हम डालेंगे पानी। तो यहाँ पर मैं एक कप जितना ही पानी इसमें इस्तेमाल कर रही हूँ। तो जो अदरक लहसुन की पेस्ट रखी थी जो कप में, मैंने वही कप में पानी डाला, तो इसका ऐसा कलर हो चुका है। तो मैंने एक कप जितना पानी डाल दिया है। अब इसे हम अच्छे से एक बार इस तरह से मिला लेंगे।
साइड्स पे थोड़ा लगा है, मैं उसे भी उतार कर इस तरह से मिलाती जा रही हूँ। आप देख सकते हैं थोड़ा सा इस तरह से मिलाएंगे। अब इसे हम ढककर भी पकाने वाले हैं। तो सबसे पहले एक मिनट तक इसी तरह से मिलाते हुए हमें पकाना है। जैसे एक मिनट हो जाए ऐसे हम ढक लेंगे, ढक्कन इस तरह से लगा लेंगे, आंच को धीमा कर लेंगे और पाँच मिनट तक इसे हम पकने देंगे। तो यहाँ पर पाँच मिनट हो चुके हैं। चलिए ढक्कन को हटा लेते हैं। एकदम बढ़िया तरीके से तैयार हुए हैं। मैं आपको दिखा देती हूँ, थोड़ा सा इस तरह से मिक्स कर लीजिए। मैं आपको आगे से भी दिखा देती हूँ। देखिए कुछ इस तरह से ये तैयार हो चुके हैं। इसकी जो ग्रेवी है वो भी गाढ़ी हो चुकी है। बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ रही है। अब इसके अंदर हम डालेंगे हरा धनिया, एकदम ताज़ा वाला हरा धनिया हमने डाला है। अच्छे से मिला लीजिए, तैयार है। गैस को हम बंद कर लेंगे और इस तरह से हम बाउल में इसे सर्व कर लेंगे। तो तैयार है एकदम बढ़िया से सर्दियों के लिए खास हरा चना मसाला। काफ़ी हेल्दी रेसिपी है, इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिए। इसे आप चपाती, तंदूरी रोटी, नान, कुलचा, पराठे सब के साथ खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है, आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो इसे बनाइए और मुझे बताइए कैसी लगी रेसिपी। आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.